हाई फ्रेंड्स हमारी चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है तो आज देखिए हमने ये कॉलेज की लड़कियों के लिए बहुत ही प्यारी एक ड्रेस बनाई है जिसे आप अपने टेलर को देखा के बनवा सकती है या अगर आपको सिलाई आती है तो आप खुद बना सकती है आप इसके देख सकती है इसका फाइनल लुक और इसे हमने बहुत इजी तरीके से ब्लाउज और इस कुर्थी को बनाना बताया है तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं तो जिसके लिए देखिए हमने ब्लाउज के लिए लिया है हमने एक मीटर से हमारा 80 cm कपड़ है यह हमारा जो कपड़ा है यह हमारा सांटन का और यह हमारा जो नैट है यह भी काफी अच्छा है सॉफ्ट नैट है तो यह हमने सांटन लिया है लेकिन सांटन के नीचे हम नीचे एक और कॉटन का कपड़ा लगाएंगे ताकि सांटन का कपड़ा थोड़ा सा बहारी हो ज देखिए हमने इस कपड़े को चार तह में बिच्छा लिया है अब लंबाई देख लेते हैं जैसे कि हमारी जो तैयार लंबाई है वो 14 रहेगी जितने हम ब्लाउज की रखते हैं और उसमें हमने एक इंच एक्स टा लिया है टोटन हमने इनमे 15 इंच लिया लेंथ में आप अ मतलब नॉर्मल ब्लाउज की तरह ही कटिंग होगी इसकी अब यहां से अपनी ब्रेश्ट का फोर्थ पार्ट और उसमें टू इंच एक्स्ट्रा मार्जन तो यहां पे जो 36 ब्रेश्ट का अकॉर्डिंग बना रहे हैं इसमें हमने टू इंच का मार्जन ले लिया है अब य साइड से हाप इंच का तीरट डाउन करेंगे ताकि गला उतरेना अब उसके बाद इसमें जो गले की ड्राफ्टिंग है वो कर लेते हैं गले की लंबाई हम इसमें रख रहे हैं देखिए गले की लंबाई भी आप अपने हिसाब से रख सकती हैं हम यहां पे चार इंच बनाना बता रहे हैं तरीक आप अपने हिसाब से इसमें देख सकती है मतलब आपको किस टाइप में इसे बनवाना है अंदर कोई डिजाइन भी लगवा सकती हैं तो यहां से इसकी सेम कटिंग कर लेते हैं आर्म होल के इहां को लाई दे देते हैं डेर इंच की फरंट के लि चाहते हैं तो हमारी उसका लिंक description में है और online भी खरीच सकती है हमने अपना contact number भी डाला हुआ है प्लेटो के लिए निसान लगाएंगे 10 इंच पे और दोनों साइड को हम ऐसे गले वाली साइड से रखा है हमने ध्यान रखें मतलब चारों पार्ट पे हमें सेम लगा लेना है और इसका अस्तर है वो इसी को रखके cutting कर लेंगे अब जो हमारा ये net है net का साइड मैं नहीं बताया आपको net मैंने कितना लिया है ये net मैंने लिया है डाई मीटर क्योंकि मैं इसमें से full sleeves बनाऊंगी और देखे किनारे वाले पार्ट को मैंने निकाल दिया है क्योंकि वो थ ये थोड़ा सा मतलब डिजाइनर नेट है तो इसमें आपको थोड़ा सा मार कम दिखेगा तो वो हम आपको पेपर पे समझाएंगे तो हम इसकी जो लंबाई है वो 42 इंच रखेंगे तैया एक्स्ट्रा मार्जन ले लिया है हमने उसमें 2,5 इंच अब यहां से 13 ले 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 यहां से हमने 11 इंच ले लिया है तोटल और अब हम निसान लगाएंगे कमर के लिए 8 इंच पे और हिप के लिए लगाएंगे हम 13 इंच पे और इन निसानों को हम ऐसे सीधा कर देंगे यह देखिए जैसे हम कुर्ती में करते हैं और अभी क्या करेंगे कि अभी इसका भी हम 4 पार्ट करेंगे देखिए हम फिर से बताए देते हैं 8 इंच नीचे कमर के और 13 इंच नीचे हिप के अब यहां से कमर वाली साइड से 9 इंच पे निसान लगाएंगे कमर का चौथा हिस्सा और उसमें हमने 1.5 इंच जादा ले लिया है तो यहां पे हम जो आपका घेरा वाला पार्ट है वहां से हम ले लेते हैं 13 इंच और उसमें 1 इंच एकस्ट्रा तो टोटल 14 इंच लिया है हमने बॉटम वाली साइड से और इसको अब इसी निसान से ऐसे तिर्चा मिलाएंगे यह देखिए हम आपको पेपर पे समझा देंगे क्योंकि हमने खूब कोशिस की है जितना हमसे हो सका है चौक बदल बदल के लेने की भी लेकिन यह फिर भी दिखाई नहीं दे रहा है इस पे तो उसके लिए सौरी हम आपको पेपर पे समझाएंगे तो देखिए अब इसकी सेम कटिंग कर लेते हैं हम पहले तो देखिए friends हमने उसकी cutting कर दी, अब हम आपको बताएंगे, हमने paper पे कैसे बता, कपड़े पे कैसे निसान लगाया था, पहले armhole के लिए लगाया, फिर हमने कमर के लिए लगाया, 8 इंच पर फिर hip के लिए लगाया, हमने 13 इंच पर फिर in pointer को हमने इस तरीके से मिलाया, दे देखी यही ड्राप्टिंग हमने उस कुर्टी पे की थी और सेम कटिंग कर दी है हमने आपको इसलिए बताया पेपर पे क्योंकि इसमें चौक के निसान देखना ही रहे थे यह हमें भी समझ में आ रहा था तो अभी हम क्या करेंगे हम एक पार्ट को निकाल देंगे बैक पार देखिए इससे ज्यादा भी आप रख सकती है मतलब आपका पेट वगरा न दिखे तो आप इससे ज्यादा भी रख सकती है तो मैं इसे 19 इंच तक बंद रखूंगी उसके बाद नीचे से मैं इसमें कट लगा दूगी और यह सेंटर में नहीं लगाना है कट आपका जो कट होना चाहिए वो सेंटर से थोड़ा साइड में होना चाहिए आप अपने हिसाब से भी सेर्फ कट को लगा सकती है तो देखिए हमने इंच टेप को रख दिया है और हम पूरे में इस कट को लगा देंगे हमने चौक का निसान लगा रख आ है वो आपको नहीं दिख रहा है तो हम यह 19 इंच उपर से छोड़ के और इसमें कट लगा देंगे तो देखिए हमने यह कट लगा दिया है जिससे की बहुत प्यारा इसमें लुक आएगा अब हमने यह बैक और फ्रंट और यह बलाउज वाला पार्ट रख लिया है अब हमसलीफ की कर्टिंग कर लेते हैं तो यह इसटरीके से हमने जो हमारा कपड़ा बचा है उसको हमने ऐसे चौर तेह में बिच्षा लेंगे इसको देखिए और आप स्लीबस इस में स्लीबलस भी रख सकते हो बाजू भी लगा सकते हो या फिर आप इसमें हाब बाजू भी रख सकते हो तो हम इसकी जो बाजू की लमबाई वो टोटल हमने 47-Hinश ली हैं मारजन समय अब जो खुली वाली साइड भाझा से 3-Inch पर निसान लगाके और 4.5.8 इंच ली है और इस तरीके से मिला देंगे इसको और यहाँ से हम गोलाई देके और फिर जो इसमें सेफ होती है वो देखे कटिंग कर देंगे तो देखिए यह हमने और फ्रंट पार्ट के आर्म होल की भी हम कटिंग कर देंगे ये हो गई हमारे बाजू की फुल कटिंग अब हम इसकी सिलाई कर लेते हैं तो देखिए ये तो हमारा साटन का कपड़ा है और इसके लिए हमने ये वाला अस्तर कट कर लिया है इस तरीके से कॉटन में अब हम क्या करेंगे देखिए आर्म होल से लेके यहां से लेके यहां तक पूरे में हम सिलाई लगा लेंगे हमने इसको अस्तर को उल्टा करके रख लिया है सीधी साइड को देखिए हमने सीधी साइड को सिलाई ये लगा ली है अब हम इनमें छोटे छोटे कट लगाएंगे अब हम इनको सीधा करेंगे और दोनों पार्ट हमें सेम बनाने इससे क्या होगा कि जो भी हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा वो अंदर चला जाएगा तो देखिया हमने ये पूरे में लगा लिए अब हम क्या करेंगे कि अब इसमें हम फिटिंग वाली साइड से स्टार्ट करेंगे और किनारे के उपर सिलाई नहीं चलानी है सिलाई को एक पॉइंट हटा के चलाना है तो यह देखिए हमने एक बहुत ही फिनिसिंग के साथ इसमें सिलाई लगा ली है अब देख सकती है कि बहुत अच्छे तरीके से यह तैयार हो गया है अब प्लेटों के लिए निसान लगाएंगे क्योंकि वो हमारा मिट किया था तो 3.5 इंच की दूरी दिये हमने गले वाली साइड से और 5 इंच इसकी लंबाई है अब हम एक साइड और प्लेट डालेंगे 5 इंच पे निसान लगाएंगे और प्लेट की जो लंबाई है वो आप अपने हिसाब से जैसे कि हम इसे 3 इंच की दे रहे हैं 3-4 इंच तक दे सकती इसमें थोड़ी से प्रिंसिस सेप आ जाएगी और आगे से बहुत प्यारा इसका लुक आएगा तो हम इस प्लेट की जो चौड़ाई है वो आधा इंच के लगभग ले रहे हैं और यहां से सिर्फ सेप के लिए ले रहे हैं आप इसमें कब भी लगवा सकती हैं लेकिन ऐसे इसकी फिणि बहुत प्यारी आती है अब इस साइड से इस प्लेट को हम इस तरीके से पकड़ेंगे और डाल देंगे और जो दूसरी साइड से प्लेट हैं थो उनको बिएसे ही डाल लेंगे हम बैक पार्ट में भी हमने दो प्लेट को लिए जो निसान लगाए था कटिंग करते टाइम उस part को और ऐसे ही हम उसको को वी तयाар कर लेंगे जैसे इसको किया है तो देखिए हमने दोनों साइड को प्लेट डाल दी है यह हमारा back part है इसको भी हमने ऐसे ही तयार कर लिया जैसे हमने इस जों किया था अब दोनों का तीरफ कर लेते हैं बेक का तीर एकदम बरावर जोइंट हो गया है अब एक सिलाइस के सोल्डर पे लगा लेंगे ताकि ये अच्छे से फिक्स हो जाए अब देखिया हमने फिटिंग के लिए निसान लगा लिया है अब चाहें तो आप इसमें हुक लगा लीजिए चाहें आप इसमें जिप लगा ली यहां से हम डेडिंज तक खाली से लाई चलाएंगे उसके बाद हम जिप लगाएंगे तो पहले हम यहां से इसे डेडिंज तक हमने सिल लिया है अब इसको ऐसे रखेंगे और जिप को हम इस तारीकी से रखेंगे इसके उपर ऐसे सीधा करके सीधा करके रखेंगे और दोनों साइड से हम जिप को ऐसे ही लगा लेंगे हमने एक वीडियो स्पेसल डाली हुई है क्योंकि वीडियो ये बहुत बड़ी हो रही थी हम तो अलग से सोच रहे थे कि अलग से डालेंगे लेकिन फिर आप लोगों को बहुत परेसानी होती है इसलिए हमें दोनों पार टेक में ही जोडने पड़े क्योंकि बहुत बड़ी हो जाती है फिर वीडियो इसलिए हमने सब कुछ थोड़ा थोड़ा आपको सब कुछ जल्दी जल्दी बताया है तो देखिए अब हम एक्स्ट्रा जिप को कट कर देंगे और एक एक सलाई जिप के उपर से लगा देंगे ताकि यह अच्छे से फिक्स हो जाए तो यह देखिए अब एक सलाई के उपर से लग जाएगी तो यह दिखाई नहीं देगी यहां से इस तरीके से सलाई लग बाटम पर देख़ें। हम पट्टी लगा लिए हैं नीचे। अब रूंगिएपक्बान साँख करके विर एक जदू निवेगाएगा अगानेशन मत्राइब्स प्यूंग करें। चेंट्टर के खकरक्ट होतों हैं। इससshot बिदा खका difक्ति के टीमोगर के लग लिए कुछ नहीं है वह दोनों सैड से व को पटी है प्रूस में धीन की तो कोफ़ाए लिए करें डिक लिए ती इसलिए हमने जितनी इसकी लंबाई है इसलिट की और इसलिट से हमने एक इन चूपरजूर करके रखेंगे इसको और इसको डवल फोल्ड कर लेंगे पट्टी यह पर दोनों आप लगा दी है अब दोनों से नीचे से सटार्ट की थी अब उपर की साइड आ गए हैं यहां سے ऐसे मोड के जैसे कुड़ती में सिलिट बनाते हैं उसी तरीके से इसमें फिनीसिंग के सास्सलिट बना लेंगे हम और फिर नीचे तक सेलाई को ले आएंगे फिर हम आपको दिखाएंगे किस तरीके से सिलिट बनके आई है नेट की लगाई तो ज्यादा बैटर रहेगा क्योंकि कपड़े की फिर इसमें दिखाई देगी नेट की इसमें बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रही तो देखिए हमने इसको पूरा सिलिट को लगा लिया है आप देख सकती है नीचे तक जितनी भी लेंथ है बहुत ही फिनिसिंग की साथ हमारी अब चाये हम आपको बटन वगएरा भी लगा सकती है आप इसका बैक पार्ट भी तायार कर लिया है दोनों का तीरा जोइंट कर लिया है अब इस पे हमने सोल्डर पे एक सिलाई लगा लिया बाजू लगा लिया है बाजू की एक साइड को करके हम सिलाई लगा देंगे बाद जोगों पर भी अब इसकी फिटिंग कर लेते हैं तो फिटिंग आपको इसकी देखिए जितनी आप फिटिंग में पहनना चाहती है उस हिसाब से इसकी फिटिंग कर सकती है यह हलका सा लूज भी होता है यह हलका सा टाइट भ अगर पसंद आई तो प्लीज लाइक जरूर करना और मेरी वीडियो को सेयर भी करना और अपनी फ्रेंड के साथ सेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और क्लास जोईन करना चाहते हैं तो मेरी 10 दो बज़े वीडियो आती है उसे भी अटेंट करना धन्यावरे